बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to AMS High School. आज हम Class Two English medium की सोशल स्टडी पढ़ेंगे। हमारा आज का लेक्चर नंबर सेवन है। हम आज यूनिट नंबर थ्री पढ़ेंगे, नेबरिंग कंट्रीज़ ऑफ पाकिस्तान, यानी पाकिस्तान के हमसाया ममालिक। डियर स्टूडेंट्स, इस चैप्टर में हम पाकिस्तान के हमसाया ममालिक के बारे में पढ़ेंगे, यानी पाकिस्तान के हमसाया मुल्क कौन कौन से हैं, यानी पाकिस्तान के शुमाल, जनूब, मशरिक और मगरिब में कौन से मुल्क वाक़ हैं और पाकिस्तान का बॉर्डर किन के साथ ज़्यादा कनेक्ट्स है, यानी पाकिस्तान की किस साइड पे कौन सा मुल्क वाक़ है और उनके साथ हमारे किस तरह के ताल्लुकात हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि हिंदुस्तान यानी इंडिया के साथ हमारे अच्छे ताल्लुकात नहीं हैं। चाइना, चाइना पाकिस्तान का बहुत अच्छा दोस्त है। अफ़गानिस्तान भी एक मुस्लिम कंट्री है, वो भी पाकिस्तान का दोस्त मुल्क है। ईरान भी एक मुस्लिम कंट्री है, वो भी पाकिस्तान के नेबर्स में शामिल होता है। तो आज हम इन कंट्रीज़ के बारे में और पाकिस्तान के बॉर्डर किसके साथ शेयर होते हैं ये पढ़ेंगे। तो आइए पहले हम इस चैप्टर की रीडिंग कर लेते हैं। पीपल इन आर सराउंडिंग, हमारे इर्द गिर्द लोग, आर कॉल्ड कहलाते हैं, आर नेबर्स हमारे हमसाए। जैसे हमारे घर के आसपास जो लोग होते हैं वो हमारे हमसाए कहलाते हैं। इसी तरह से जो हमारा मुल्क है उसके आसपास जो मुल्क हैं वो भी हमारे मुल्क के हमसाया ममालिक कहलाएंगे। एज दिस विच कंट्रीज़, इसी तरह से जो ममालिक आर सिचुएटेड वाक़ हैं, अराउंड इर्द गिर्द, आर कंट्री हमारे मुल्क के, आर कॉल्ड कहलाते हैं, और हमारे नेबरिंग हमसाया कंट्रीज़ ममालिक। As this which countries are situated around our country are called our नेबरिंग कंट्रीज़ यानी जो मुल्क हमारे मुल्क के इर्द गिर्द वाक़ हैं, वो हमारे हमसाया ममालिक हैं। हिंदुस्तान is situated Hindustan वाक़ है इन द ईस्टर्न मशरकी साइड सिमत में ऑफ पाकिस्तान पाकिस्तान की। Hindustan is situated in the eastern side of Pakistan. Hindustan Pakistan के मशरकी तरफ यानी मशरिक की तरफ वाक़ है। हिंदुस्तान वाज फ्री आज़ाद हुआ आफ्टर के बाद वन डे एक दिन ऑफ पाकिस्तान पाकिस्तान के। Hindustan was free after one day of Pakistan. Hindustan Pakistan के एक दिन बाद आज़ाद हुआ, यानी चौदह अगस्त को पाकिस्तान आज़ाद हुआ था और पंद्रह अगस्त को हिंदुस्तान हुआ। हिंदुस्तान did not accept कबूल करना पाकिस्तान फ्रॉम हार्ट दिल से टिल नाउ अब तक। Hindustan did not accept Pakistan from heart till now. Hindustan में हिंदुस्तान ने पाकिस्तान को अब तक दिल से कबूल नहीं किया। That's why इसलिए we had been war जंग मैनी टाइम्स कई दफ़ा विद हिंदुस्तान हिंदुस्तान के साथ। That's why we had been war many times with Hindustan. और इसकी वजह से हिंदुस्तान के साथ हमारी कई दफ़ा जंग भी हो चुकी है। जी, आज हम यहाँ तक इस पैराग्राफ की रीडिंग करेंगे। इस पैराग्राफ में हमने पढ़ा कि हमारे इर्द गिर्द जो लोग होते हैं वो हमारे हमसाए कहलाते हैं। इसी तरह हमारे इर्द गिर्द मुल्क के जो मुल्क के इर्द गिर्द जो ममालिक हैं वो हमारे नेबरिंग कंट्रीज़ यानी हमसाया ममालिक कहलाएंगे। पाकिस्तान के मशरिक की तरफ हिंदुस्तान है और हिंदुस्तान यानी इंडिया पाकिस्तान बनने के एक दिन बाद आज़ाद हुआ था। और इसलिए चूँकि पाकिस्तान में पाकिस्तान और हिंदुस्तान पहले एक ही मुल्क में था, हिंदू और मुसलमान इकट्ठे रहते थे, तो हिंदुस्तान ने कभी भी पाकिस्तान को दिल से कबूल नहीं किया।
क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि मुसलमानों का एक अलग मुल्क हो, जिसकी वजह से हमारी इंडिया के साथ आज तक बहुत सी जंगें हो चुकी हैं। डियर स्टूडेंट्स, अब हम इस पैराग्राफ के वर्ड मीनिंग पढ़ेंगे, यानी यूनिट नंबर थ्री के वर्ड मीनिंग। इसके लिए मैंने आपको नोट्स प्रोवाइड किए हुए हैं, नोट्स से हम इसके वर्ड मीनिंग रीड करेंगे। हम लेसन नंबर थ्री पढ़ रहे हैं, neighbouring countries of Pakistan, Pakistan के हमसाया ममालिक। वर्ड्स मीनिंग है N E I G H B O U R, neighbour हमसाया, नेबर हमसाया। G double O D good, G double O D good अच्छा, गुड अच्छा। L O N G long लंबा, लॉन्ग लंबा। C O U N con, T R I E S trees, countries मालिक, कंट्रीज ममालिक। S U double R O U N surround, D I N G S dings, surroundings इर्द गिर्द, सराउंडिंग्स इर्द गिर्द। S I T U A T E D situated वाक़या, सिचुएटेड वाक़या। A R O U N D around इर्द गिर्द, अराउंड इर्द गिर्द। S I D E side तरफ, साइड तरफ। F R double E free Azad, free Azad. A F T E R after के बाद, आफ्टर के बाद। A double C E P T accept कबूल करना, एक्सेप्ट कबूल करना।
H E A R T heart दिल। हार्ट दिल। F R I E N D friend दोस्त। फ्रेंड दोस्त। H E L P S helps मदद करता। हेल्प्स मदद करता। T O U G H tough मुश्किल। यहाँ जी एच एफ़ की आवाज़ निकालेगा। टफ मुश्किल। A R E A area इलाका। एरिया इलाका। S O U T H E R N southern जनूबी। साउथर्न जनूबी। V E R Y very बहुत। वेरी बहुत। P R I N prin C I C princi P L E principle असूल। प्रिंसिपल असूल। N E A R near करीब। नियर करीब। B E C A U S E because क्योंकि। बिकॉज़ क्योंकि। डियर स्टूडेंट्स आज हम यहाँ तक इस चैप्टर के वर्ड मीनिंग पढ़ेंगे। आपने इन वर्ड्स मीनिंग को अच्छी तरह से ज़ुबानी याद करके अपनी नोटबुक पर लिखकर चेक करना है। आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगे तो इन्हें लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। कल इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के साथ मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।